जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आपने अगर मैट्रिकुलेशन पास किया है 2023 में, इस बार पास किया है तो आपका ऑनलाइन एडमिशन का डेट जारी कर दिया गया है। कब से आप एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। दोस्तों वीडियो को शुरुआत करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप मेरे इस चैनल tech with bittu पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। दोस्तों अगर आपने सफलतापूर्वक अपना मैट्रिकुलेशन का रिजल्ट आया, आप सक्सेस हो चुके हैं, आपका रिजल्ट सही आया, पास कर चुके हैं, तो आपको बहुत सारी बधाई हो। अब किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन करना है, किस प्रकार से आपका अप्लाई होगा, कब से ऑनलाइन होगा, ये सारा जानकारी आपको मैं यहाँ बताने वाला हूँ और कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों आप सभी को पता है कि पिछले बार जब भी हुआ था ऑनलाइन एडमिशन करने से पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, जो कि यहाँ पे ofss की जो ऑफिशियल website है, यहीं से जो है बिहार बोर्ड वाले और CBSE से जिस भी बोर्ड से स्टूडेंट पास करते हैं इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन के लिए इसी पोर्टल से जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया जाता है, जिसमें आपको 350 रुपये जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चार्ज लगते हैं, जो कि आपको ऑनलाइन पेमेंट करना होता है डेबिट कार्ड से या किसी भी माध्यम से आप यहाँ पे पेमेंट करके जो आप रजिस्ट्रेशन करते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है आपका मेरिट लिस्ट निकाला जाता है। अगर उस मेरिट लिस्ट में आपका नाम होता है तो ही आप जो है अपना एडमिशन करा सकते हैं। अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आता है तो आप एडमिशन नहीं करा सकते हैं। तो मेरिट लिस्ट जो है 3 बार आता है, उसके बाद जो है स्पॉट एडमिशन होता है। ये सारा जानकारी आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो ये चीज़ मैंने आपको बता दिया कि आपका जो है 3 बार मेरिट लिस्ट निकाला जाता है। अगर तीनों मेरिट लिस्ट में आपका नाम नहीं आता है तो आप स्पॉट एडमिशन करा सकते हैं। तो किस प्रकार से आप स्पॉट एडमिशन करेंगे उसके रिगार्डिंग जो बात करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अभी हम बात करते हैं कि आपका जो ऑनलाइन कब से स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों मैं शॉर्टकट में ही बता देता हूं क्योंकि वीडियो में ज़्यादा लंबा करूंगा नहीं, आप वीडियो का लास्ट तक देखते रहिए। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बताया गया है कि यानी जो भी छात्र 11वीं में अपना एडमिशन लेना चाहते हैं वह 19/6/2023 से 28/6/2023 के बीच ऑनलाइन आवेदन जो है ofss के माध्यम से कर सकते हैं। यानी कि आपका जो ऑनलाइन का जो रजिस्ट्रेशन होगा 19 जून से स्टार्ट होगा और 28 जून तक जो है आपका रजिस्ट्रेशन चलेगा। इस रजिस्ट्रेशन में आपका जो है फर्स्ट लिस्ट निकाला जाएगा। फर्स्ट मेरिट लिस्ट में जिनका भी नाम होगा वही जो है ऑनलाइन जो है कॉलेज में जाके अपना एडमिशन करा सकते हैं। अब यहाँ हम थोड़ा सा स्क्रॉल करके आते हैं, यहाँ ऑनलाइन रिगार्डिंग से जो है फॉर्म से एडमिशन से रिगार्डिंग जो है सारा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिया गया है। यहाँ जो रजिस्ट्रेशन करेंगे जो भी ऑनलाइन यानी मैट्रिकुलेशन पास कर लिए उन्हीं लोगों के लिए यहाँ जो है sarkari yojna का ये ऑफिशियल website है जो कि गवर्नमेंट की वेबसाइट है। यहाँ आप इस वेबसाइट का लिंक डायरेक्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पर आकर ये सारा रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिलने वाला है। थोड़ा सा यहाँ आते हैं तो यहाँ दिए गए हैं कि इसके लिए जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आपको जो है एडमिशन ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के समय आपके पास जो है मार्कशीट नंबर होना चाहिए, जो कि आपका जो रोल कोड रोल नंबर याद होना चाहिए, कितने आपके मार्क्स आए हैं ये चीज़ आपको याद होना चाहिए। अब क्या कौन से आप सब्जेक्ट लेकर ऑनलाइन करना चाहते हैं, यानी कौन सा सब्जेक्ट लेके आप इंटरमीडिएट करना चाहते हैं, साइंस लेकर पढ़ना चाहते हैं या फिर कॉमर्स या फिर आर्ट्स, आपके जिस भी विषय में रुचि है उस विषय को आप पहले से ही सोच लीजिए, जिससे आपको पढ़ने में भी आसानी हो। तो इसमें जिस भी विषय में आपको रुचि है तो उस विषय को आपको कंफर्म कर लीजिए, क्योंकि उसी विषय से आप ऑनलाइन करेंगे। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं ऑनलाइन तो रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं किसी और विषय से, फिर बाद में कहते हैं कि नहीं मुझे विषय चेंज करना है। तो इस चीज़ में जो आपको नहीं रहना है, कन्फ्यूजन में आपको कन्फर्म हो जाना है कि कौन से विषय से आपको एडमिशन कराना है। तो इसमें जो डॉक्यूमेंट लगेंगे आपको एक पासपोर्ट फोटो लगेंगे। यहाँ पे आपके पास अपना मोबाइल नंबर एक्टिव होना चाहिए, ईमेल आईडी एक्टिव होना चाहिए। तो यहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान रख लेना है कि एक पासपोर्ट फ़ोटो होना चाहिए आपका, अपने पास मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड पास में होना चाहिए, जो कि रजिस्ट्रेशन करते समय आपके मोबाइल पे OTP भेजा जाता है। इसके साथ साथ अपना एक ईमेल आईडी एक्टिव करेंगे, जो कि इस ईमेल आईडी पे आपका नोटिफिकेशन जाता रहेगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखे रहना है, ये चीज़ आपको पास में होना चाहिए। जब भी आप जहाँ भी रजिस्ट्रेशन कराने जाते हैं या खुद से करते हैं तो आपके पास में ये सारा डॉक्यूमेंट आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। यहाँ जो ऑनलाइन एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन जो होगा ऑनलाइन के माध्यम से, OFSS के माध्यम से, जो कि ये वेबसाइट है, इसी वेबसाइट से होने वाला है। अभी यहाँ पे एडमिशन से रिगार्डिंग कोई भी लिंक नहीं दिए गए, अभी कोई भी प्रोस्पेक्टस नहीं दिए गए। जैसे कोई प्रोस्पेक्टस दिए जाते हैं तो आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रॉपर बताया जाएगा किस प्रकार से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, ये सारा जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। अब हम यहाँ बात करते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा यहाँ पे जो है कुछ नोटिस जारी कर दिया गया है। नोटिस में यह जारी किया गया है कि 9 जून से लेकर 13 जून तक जितने भी कॉलेज यूनिवर्सिटी है, कॉलेज है या स्कूल है, उन सभी को जो है सारा डाटा को अपलोड कर लेना है, जिससे कि सभी इन्फॉर्मेशन जो है रजिस्ट्रेशन के समय किसी भी स्टूडेंट को परेशानी नहीं होगी। अगर किसी भी टीचर्स को या फिर शिक्षक किसी भी स्कूल कॉलेज वाले को जो है अगर परेशानी होती है, इस बीच में जो है सारा अपना सोल्यूशन सही कर लेंगे, बिहार बोर्ड से सारा संपर्क कर लेंगे, उसका आपत्ति को दूर कर दिया जाएगा और 19 जून से जो है आपका ऑनलाइन होगा। अब आप सोच रहे हैं कि रिजल्ट तो अभी आ चुका है मार्च में ही, लेकिन एडमिशन जो है जून में होगा, तो ये क्यों होगा मैं बता रहा हूँ। अभी जो है कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको अपने रिजल्ट से संतुष्टि नहीं मिली है, उनका कहना है कि हमारा रिजल्ट सही नहीं आया है, तो उन सभी का जो है अपने स्क्रूटनी का अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पर अभी स्क्रूटनी का ऑनलाइन हो रहा है और साथ ही साथ जो है आपका कंपार्टमेंटल, यानी जिन भी स्टूडेंट को क्रॉस लग चुका है या दो विषय में, तो वो लोग जो है कंपार्टमेंटल का फॉर्म भर रहे हैं। तो कंपार्टमेंटल का फॉर्म भरेंगे, एग्जाम देखो उसका रिजल्ट जो इसी बीच में आएगा, उसके बाद ही जो है सभी स्टूडेंट का जो है ऑनलाइन होने वाला है। और भी कोई नई इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। तब तक के लिए इतना ही, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत।